उर्वरक का लाइसेंस न होने से किसान हैं परेशान। आपको बताते चले कि अररिया जिले के रानीगंज प्रखंड के अंतर्गत ग्राम पंचायत राज विस्टोरिया पैक्स अध्यक्ष मोहम्मद सज्जाद ने किसानों की समस्या पर क्या कुछ कहा, इस वीडियो में आपको दिखाते हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं kanooni jung news। आइए जानते हैं जिला अररिया प्रखंड रानीगंज के ग्राम पंचायत बिस्टोरिया से पैक्स अध्यक्ष सज्जाद आलम की विचारधारा एवं इनके पैक्स की समस्या। अपना नाम बताएँ।
मैं पैक्स अध्यक्ष बिस्टोरिया पंचायत के सज्जाद और मैं सरकार से निवेदन करते हैं कि मेरे पैक्स को सही रूप से उनको लिया जाए। ये कि किसान की समस्या यहाँ बहुत ज़्यादा है, देहात का एरिया है, किसान की समस्या बहुत ज़्यादा है और किसान को हम लोग खाद नहीं दे पा रहे हैं, बीज नहीं दे पा रहे हैं, कोई चीज़ मुहैया नहीं हो रहा। मेरा लाइसेंस भी था तो वो रद्द हो चुका है खाद का। और इसके बीच में हम सरकार से अनुरोध करते हैं कि मेरा लाइसेंस उपलब्ध कराया जाए कि ये कि हम किसान का भरपूर मदद कर पाएँगे।
मदद कर
अभी धान का सीजन चल रहा है, मतलब जो भी हो रहा है किसान का हम लोग धान खरीद कर रहे हैं। और धान खरीद करने का ये समस्या है कि हम लोग से सरकार धान ले चावल बनाने का समस्या को हटा दे।
जी।
और आज धान लेना हम लोग से चालू करे सिर्फ है, चावल बनाने के लिए नहीं कहे तो हम लोग दस हजार कुंटल हम लोग धान सरकार को एक पैक्स से दे सकते हैं।
दे सकते
आधा किसान जो है वो मार्केट में ले आके बेच लेती है, आधा किस, किसान जो है वो रख लेती है, इसलिए कि उनको वही अनाज से बेच के उसको खेती भी करना है आगे के लिए।
जी जी। विशेषकर सर आपके पैक्स को 200 एमटी के गोदाम उपलब्ध हैं, क्या इनसे आपकी जरूरतें पूरी हो जा रही हैं?
नहीं, इससे तो मेरा ज़रूरत पूरा नहीं होता है सीजन में। हम लोग पाँच हज़ार दस हज़ार कुंटल खरीद पाते हैं तो दूसरे जगह किराया पर लेके या दूसरे जगह मान लीजिए शिफ्ट करवा के काम करवा लेते हैं। मगर इससे तो सीजन में जो है अनदिना तो चल जाता है, मगर सीजन में जैसे अभी धान का खरीदारी आपका थोड़ा तो इधर भी कैमरा को घुमा लीजिएगा।
जी जी। जी बिल्कुल बिल्कुल।
जी, अभी टेलर आया है, किसान है, अपना मान लीजिए कि धान हेट कर रहा है, खरीदारी चालू है। अब उस समस्या में हम लोग कहाँ से पूरा कर पाएंगे? पैक्स से तो गरीब आदमी है ये है, इसको कोई देखने वाला है नहीं।
जी।
बिहार।
सर, आप जैसे आप जैसे किसान जो आप जैसे अध्यक्ष जो किसानों के अध्यक्ष हुआ करते हैं और खासकर आपके पैक्स को उर्वरक का लाइसेंस नहीं है तो जनता या किसान आपको किस तरह से क्या कुछ कहती है खाद और उर्वरक की किल्लत को लेके?
जनता तो जूता चप्पल लेकर तो बैठा ही रहता है।
जी जी।
हम लोग को चलने फिरने के
जानते हैं रानीगंज के ग्राम पंचायत विस्टोरिया के किसानों से ये किस प्रकार से धान दे रहे हैं अपने पैक्स अध्यक्ष को और क्या मूल्य मिल रहा है इनको अपने धान के बदले। सर, अपना नाम बताएंगे पहले।
मेरा एमडी शमशाद नाम है, नया पट्टी बिस्टोरिया ग्यारह नंबर वार्ड में घर है।
जी।
और मैं पंद्रह साल से ये सज्जाद चेयरमैन को धान देता हूँ और ये अच्छे कीमत में पैक्स के रेट से लेते हैं।
जी जी।
और हम लोगों को एक ही समस्या है कि खाद टाइम पर नहीं मिलता है, इनका जो लाइसेंस रद्द हो गया है, इनकी वजह से हम लोग परेशानी आज उठा रहे हैं।
जी।
और हम लोगों को बहुत ही परेशानी हो रहा है खाद और बीज में, जो कि इनको लाइसेंस रहता तो हम लोगों को इधर उधर भटकने नहीं पड़ता।
जी। भटकने की जरूरत नहीं पड़ती।
नहीं पड़ता।
और क्या कुछ कहना चाहेंगे सज्जाद के विषय पे आप जो लगातार तीसरी बार से इनको पैक्स अध्यक्ष बना रहे हैं, क्या विशेषता है इनमें?
इनमें यही है कि कोई भी समस्या होता है, कोई भी परेशानी होता है तो ये हम लोगों के साथ आके खड़े रहते हैं।
जी।
कभी कोई कितनों बड़ा मुसीबत भी आ जाता है, बारह बजे रात हो या बारह बजे दिन हो, तो उनके सामने आके ये खड़े हो जाते हैं, चाहे जान से हो या खाली हाथ हो, हम लोगों का साथ वो।
लिए जो है मतलब साइड से निकल जाते हैं, इसलिए उसकी समस्या को हम लोग भी बूझते हैं।
जी।
आक्रोश है उनके पास में, आक्रोश है, हम लोग दे नहीं पाते। जब सरकार नहीं देता तो हम लोग कहाँ से दे पाएंगे?
जी।
आज सरकार देगा तो हम लोग देने के लिए सक्षम है।
तो आप जैसे पैक्स अध्यक्ष तो चाहते ही होंगे कि उर्वरक का भी लाइसेंस आपको मिले।
आज हो कि हम लोग किसान को जितना जल्दी हो कि किसान को हम लोग बेनिफिट देने के लिए तैयार हैं। उसकी समस्या, उसकी परेशानी को देखेंगे हम लोग और देखते भी हैं। अगर कहाँ हमारे पास नहीं है, दूसरा लहसुन वाले के यहाँ ले आके कुछ उसका मुहैया भी करवाते हैं हम लोग।
अभी जो आपके ट्रैक्टर से धान अनलोड हो रहा है महोदय, तो बी ग्रेड का ही धान होगा और किस रेट में खरीदारी हो रही है?
ये दो हजार चालीस रुपया के रेट में खरीद हो रही है धान।
जी जी।
आप इसी में जो भी समस्या आप समझिएगा उसमें हम लोग करवाते हैं।
जी। जी। महोदय के इस पैक्स को पीडीएस का भी लाइसेंस उपलब्ध है?
जी।
तो क्या कितने कार्डधारी हैं आपके इस पीडीएस की दुकान से राशन लेने वाले?
पाँच सौ कार्डधारी है।
500 कार्डधारी हैं सर, उनको उचित मूल्य और सही नाप मिल रहा है आपके द्वारा?
बिल्कुल कोई शिकायत नहीं है। आज जनता जनार्दन है, अगर ऐसा थोड़ा सा भी वो लोग नहीं सह पाएंगे, इसलिए कि हम अच्छा व्यवहार बना के रखे हैं तो आज तक कोई पिटीशन मेरा नहीं पहुंचा है, कोई तरह का कोई शिकायत जिला तक नहीं पहुंचा है मेरा, ब्लॉक तक नहीं पहुंचा है मेरा। अब इससे ज़्यादा हम क्या बताएंगे आपको।
अच्छे विचार के वजह से ही आप तीसरी बार यानी हैट्रिक लगा चुके हैं इस पैक्स अध्यक्ष पद के रूप में।
जी, खैर वो ऊपर वाला जन, जनता जनार्दन है, जैसा जनता के सामने पेश आइएगा जनता वो हिसाब से अपना सामने करता है समय पर आके।
जी
अगर हम अच्छा करेंगे तो अच्छा होगा। अब मान कि ये तीन क्या, हम तो कहते हैं कि दसों तक हम रहेंगे तो हमको जनता नहीं हटा पाएँगे, इसलिए जनता के दिल में बसे हुए हैं।
जी जी जी।
यहाँ जात पात की खेती नहीं होता है, यहाँ एक साथ हम लोग बैठ के खाने वाले लोग हैं, एक समस्या को एक दूसरे का बांट के चलने वाले लोग हैं।
अंततः सर से जानना चाहेंगे कि इस पंचायत की जनता जिन्होंने लगातार तीसरी बार आपको सम्मानित पद पे लाया, यानी पैक्स अध्यक्ष के रूप में आपको चयनित किया और कुर्सी पे लाया, महोदय उस जनता के लिए क्या कुछ कहना चाहेंगे मेरे चैनल के माध्यम से संदेश स्वरूप?
मैं तो कहते हैं कि अगर जितना भी धन्यवाद कहेंगे, जितना भी समस्या कहेंगे वह मेरे लिए कम है, इसलिए कि उसका जो हक ने दिया है मैं उसको तो अदा नहीं कर पाएँगे।
जी। जी जी।
अब मेरे पास वो क्षमता, मैं कोशिश तो है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा उनका मदद कर गए, मगर वो समस्या मेरे पास वो चीज़ नहीं है।
मदद करूँ।
मगर कोशिश ये है कि हर हमेशा वो उस आदमी के परेशानी में दुख दर्द में शामिल हो जाते हैं। ये पैसा से नहीं है तो खाली जान से शामिल हो जाते हैं उसके लिए। आप तैयार रहेंगे हमेशा के लिए।
धन्यवाद। अभी आपने सुना।